नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम लोग भी बहुत अच्छे हैं। स्वागत करती हूँ अपने सारे दोस्तों का आपके अपने ही चैनल me Saheli पर। आज मैं आपके लिए एकदम अलग हटके रेसिपी लेके आई हूँ। आज बनने वाले हैं evening snacks, जिसे कि आज मीठा बनाऊंगी और इतना खस्ता कि इसके आगे बिस्किट भी आपको खाने में हार्ड लगेगा, मुंह में जाते ही घुल जाएगा, इतना खस्ता ये बनने वाला है। तो snacks बनाने के यहाँ पर ली हूँ आधा कप चीनी, और चीनी के ही जितना चीनी के ही अनुसार सारे इसमें सामग्री ऐड करने हैं हमें। आप जितना भी बनाना चाहते हैं तो इसी तरीके से बना सकते हैं। तो ये ग्राम में चीनी हमारा 50 ग्राम है और इसके साथ डालना है एक छोटा चम्मच सौंफ और साथ ही में दो हरी वाली इलायची इसमें डाल दे रही हूँ। आप इसमें दालचीनी का भी फ्लेवर चाहें तो डाल सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। इलायची को छिलका समेत ही डाल दीजिए। अब क्या करना है कि चीनी को हमें बहुत अच्छे से पीस के बारीक करना है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। यकीन मानिए एक बार बना लेंगे तो बार-बार बनाना चाहेंगे, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी बना था। तो यहाँ पर देखिए चीनी को बहुत अच्छे से पीस के बारीक कर लिया है मैंने, आप देख पा रहे हैं। फिर भी क्या करना है, हमें चीनी को छान के लेना है, क्योंकि इसमें जो इलायची का छिलका या जो सौंफ नहीं पिसा होगा वो छन के निकल जाएगा। तो चलिए इसे अच्छे से छान लेती हूँ। वीडियो अच्छा लगेगा तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। चैनल पर पहली बार आए हैं, हमारी रेसिपी आपको पसंद आए थोड़ा सा भी तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा, तभी जो है हमारा अगला रेसिपी का वीडियो आप तक जा पाएगा और आप हमारे वीडियो को देख पाएंगे। हर रोज़ दो रेसिपी के वीडियो अपलोड करती हूँ। तो फ्रेंड्स कल एक बजे हमारा नया वीडियो आने वाला है, तो आप हमारे कल के वीडियो को भी देखें। दोपहर एक बजे और रात में आठ बजे हमारा वीडियो आएगा कल का नया। तो देखिए जितना चीनी था कप में उतना ही तक इसमें सूजी डाला है मैंने। तो उसी जार में आपको डाल लेना है जिसमें कि आप चीनी पीसे हुए हैं। अब सूजी को बारीक कर लेना है। सूजी बारीक वाला है तो चलेगा, मोटा है तो थोड़ा सा पीस के इसे अच्छे से बारीक कर लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर सूजी भी हमारा बहुत अच्छे से पिस चुका है। अब सूजी को हमें निकाल लेना है अलग बर्तन में। तो जितना हमारा चीनी था यानी 50 ग्राम, तो उतना ही इसमें सूजी का मात्रा डाली हूँ। आप ज़्यादा चीनी और ज़्यादा सूजी का भी बना सकते हैं। अब यहाँ पर जो पीसा हुआ चीनी है इसी के साथ हमें सूजी को डाल देना है और एक बार अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है।
तो फ्रेंड्स, आपको tea time snacks जैसे कि मठरी बनाना है तो हमारे चैनल पर आपको बहुत सारे रेसिपीज मिलेंगे, तो आप ज़रूर देखिए। और घर में पड़े सस्ते में बहुत सारा आप रेसिपी बना के रख सकते हैं, जो कि महीना दो महीना भी स्टोर कर सकते हैं आप। अब इसमें दो चम्मच डाली हूँ कोकोनट पाउडर। आपके पास है तो डाल लीजिएगा, नहीं है तो कोई बात नहीं है। इसके जगह पे आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स को एकदम बारीक पीस के इसमें ऐड कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा टेस्ट उससे भी आएगा। एक चुटकी नमक डालना है इसमें, क्योंकि मीठे के साथ थोड़ा नमक ज़रूर डाला कीजिए, अच्छा लगता है खाने में। अब सारे चीज़ को अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। अब इसमें डालना है हमें एक कप के जितना मैदा। तो यहाँ पर इस रेसिपी के लिए मैदा इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो गेहूं का आटा से भी बना सकते हैं, लेकिन गेहूं के आटे से ज़्यादा अच्छा और टेस्टी खस्ता ये मैदा से ही बनता है। तो इसके लिए यहाँ पर आज मैदा ही इस्तेमाल की हूँ, गेहूं का आटा नहीं डाला है मैंने। आप मैदा नहीं खाते हैं तो गेहूं का आटा भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक कप गेहूं का आटा, एक कप मैदा था हमारा, और आधा कप सूजी, आधा कप चीनी, और ये है चार चम्मच के जितना घी। घी डालने के बाद इसमें हमें डालना है एक चम्मच रोज वाटर। इससे बहुत ही अच्छा खुशबू आएगा इस रेसिपी के अंदर, और खा के कोई बता नहीं पाएंगे कि इसे आप घर में बनाए हैं, बस घर में पड़े कुछ सामानों से। तो आप जो जो इसमें डाल के दिखाया है मैंने, कोशिश कीजिएगा कि वो सारी सामग्री इसमें ऐड करें, तभी जो इसका असली वाला फ्लेवर है वो आपको भी मिल पाएगा। अब सारे चीज़ को आटा के अंदर बहुत अच्छे से आपको मोइन करना है, बहुत अच्छे से, जिससे कि आटा हमारा बहुत अच्छा खस्ता बन जाए। फ्रेंड्स, आपको हरे मूंग के चटपटे नमकीन बना के रखने हैं, महीना भर स्टोर करना चाहते हैं और हरे मूंग की नमकीन की रेसिपी चाहिए तो कमेंट कीजिएगा, मैं वीडियो का लिंक आपको दे दूंगी। गेहूं के आटे की सेव नमकीन बनाने हैं आपको, एकदम खस्ता, बिना मशीन बिना सांचे का। आपको वीडियो का लिंक चाहिए तो आप हमसे मांग सकते हैं, कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कीजिएगा, मैं आपको वीडियो का लिंक दे दूंगी। अब देखिए बहुत अच्छे से ये मोयन हो गया, हो गया है, कुछ बांधने से इस तरीके से ये बंध रहा है।
अब इसमें क्या डालना है वो देखिए। तो यहाँ पर लिया है मैंने जो दूध के ऊपर मलाई पड़ता है वो मलाई का एक चम्मच, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि सामग्री भी बहुत ज़्यादा नहीं है। इसमें डेढ़ सौ ग्राम मैदा, पचास ग्राम सूजी और पचास ग्राम चीनी का इस्तेमाल हुआ है। आप इसी तरीके से ज़्यादा भी बना सकते हैं, रेशियो आपको यही रखना है। इसके साथ ही दो चम्मच दूध डाला है मैंने। अब क्या करना है कि बहुत अच्छे से आपको क्रीम, चीनी और सारे सामग्री को इस तरीके से मिक्स करते चले जाना है और बहुत ज़्यादा आपको एक बार में दूध इसमें नहीं डालना है, नहीं तो ये गीला हो जाएगा। जब ये बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा तो आपका रेसिपी जो है बनाना चाहेंगे कुछ और बन जाएगा, कुछ और हार्ड हो जाएगा इसके लिए। तो देखिए इसमें दो चम्मच दूध ही डालने से ये बहुत अच्छा से गूँथ गया है। अब क्या करना है कि इसमें सूजी डला हुआ है तो इसे ढक के पाँच मिनट तक हमें रेस्ट पे छोड़ना है। आप चाहे तो इसे फ्रिज में भी रख लीजिए पाँच मिनट के लिए, जिससे कि इसमें का जो चीनी है वो ज़्यादा पिघले ना और बहुत अच्छे से आपका आटा सेट हो जाए। पाँच मिनट यहाँ पर हो चुका है और आटा भी करीब करीब सेट हो चुका है। अब क्या करना है कि हमें इसका शेप देना है। हाथ में थोड़ा सा घी या तेल कुछ भी लगा ले और इसका छोटा छोटा सा इस तरीके का बॉल्स बना ले। तो आपको सारे बॉल्स जो है एक साइज का ही बनाना है, एकदम चिकना चिकना सा बनाइए कुछ इस तरीके से। तो चलिए सारे बना के फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए यहाँ पर सारे को बना के तैयार कर लिया है मैंने। अब क्या करना है, इसमें शेप देना है। तो शेप चाहे तो आप इस तरीके से भी रख सकते हैं गोल गोल, लेकिन इसे स्पेशल बनाना है इसके लिए इसमें बीच में आपको इस तरीके से वड़ा में जैसे हम लोग होल करते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही गोल गोल सा इसे डोनट का शेप दे देना है आपको। देखिए, देख पा रहे हैं? तो इसी तरीके से आपको एकदम चिकना चिकना करते हुए इसमें होल कर देने हैं बीच में इस तरीके से। चिकना कीजिएगा, ज़्यादा कटा फटा नहीं रहना चाहिए। तो चलिए सारे को बना के अच्छे से चिकना करके फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर सारे जो है हमारे snacks तैयार हो चुके हैं। अब यहाँ पर देखिए तेल को बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं रखिएगा, बहुत ज़्यादा ठंडा तेल में भी इसे डालिएगा तो ये फट जाएंगे। तो देख पा रहे हैं कि तेल हमारा बहुत अच्छा गर्म है। अब इसमें डालते जाना है, एक बार में बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, तीन से चार आप फ्राई कर सकते हैं। गैस की आंच को मीडियम रखना है और ये बहुत ही झटपट से पक जाता है अंदर तक, क्योंकि ये पतला पतला सा होता है, इसे पकते हुए ज़्यादा समय नहीं लगता है।
आप इसे एकदम आराम से दूसरे तरफ पलटिएगा क्योंकि ये अभी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है तेल के अंदर जब है तो, और ये सॉफ्ट रहने के वजह से ही अंदर तक एकदम खस्ता बनता है और बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा, खाने में बहुत ज़्यादा लजीज लगता है। तो आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इसे आप महीना भर भी स्टोर करके खा सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा क्योंकि इसमें सारे सामग्री ऐसे डले हैं कि जो कि ख़राब नहीं होगा, घर का है तो इसके लिए। तो आराम से दूसरे तरफ से पलट के इसे और अच्छा कलर आने तक फ्राई करना है। एक बार का फ्राई करने में पाँच से छः मिनट का ही समय जाएगा और बहुत अच्छे से ये पक जाता है। तो देख पा रहे हैं इस पर कलर चढ़ गया है बहुत ही अच्छा। देखिए कितना खस्ता है, अंदर तक एकदम फटा-फटा सा हल्का हल्का सा हो जाएगा। तो इसी तरीके से अलट पलट करते हुए अच्छा इसका कलर आने तक फ्राई करना है, उसके बाद इसे निकाल लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से फ्राई हो चुका है और अच्छे से जब ये ठंडा हो जाएगा तब आप इसी किसी भी डब्बा में रख के स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए सारे बना के फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए यहाँ पर जो है हमारा बनके तैयार हो गया है एकदम मीठा खस्ता क्रंची रेसिपी, जिसे आप शाम में खा सकते हैं, चाय के साथ भी ले सकते हैं, ऐसे भी हल्का फुल्का भूख में खा सकते हैं। और ये इतना खस्ता है कि आपको एक तोड़ के भी दिखाती हूँ कि इसके अंदर तक कितना अच्छा से ये पका हुआ है, बिल्कुल भी कच्चा नहीं है। देखिए हल्का सा टच कीजिएगा तो ये टूट जाएगा। बिस्किट से भी ये हल्का और क्रंची बनके तैयार हुआ है। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर से एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.